नमस्कार, कक्षा आठ, एक्सरसाइज तीन पॉइंट एक, क्वेश्चन नंबर सात का बी भाग हम करने जा रहे हैं। अभी आपने पिछले वीडियो में सात का ए भाग किया है, यह प्रश्न भी बिल्कुल वैसा ही है। देखिए, हमारे पास यह एक बहुभुज है जिसकी भुजाओं को आगे बढ़ाया गया है, ठीक है। यह है z, यह है y, यह है x, यह है w। अंदर वाला ये कोण है साठ, यह है अस्सी, यह है एक सौ बीस। इसका अंदर वाला कोण हमें नहीं पता, तो जैसा पिछले प्रश्न में किया था वैसे ही इसके अंदर वाले कोण को मैं ले लूँगा ए। तो सबसे पहले देखिए, ये एक चतुर्भुज है, एक दो तीन और चार भुजाओं वाला यह एक चतुर्भुज है। चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है? तीन सौ साठ डिग्री। तो इसका मतलब ये जो है ए प्लस एक सौ बीस डिग्री प्लस अंदर वाला कोण ये है अस्सी डिग्री प्लस अंदर वाला कोण ये है साठ डिग्री। इन चारों कोणों, क्योंकि ये चतुर्भुज के अंदर वाले कोण है, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग होता है तीन सौ साठ डिग्री। आइए हम इसे हल करके देखते हैं। देखिए, ए प्लस एक सौ बीस में अस्सी प्लस करो दो सौ, दो सौ में साठ प्लस करो तो हो गया दो सौ साठ बराबर तीन सौ साठ डिग्री। तो ए किसके बराबर होगा? तीन सौ साठ डिग्री। दो सौ साठ इधर प्लस हो रहा है, उधर जाके हो जाएगा माइनस। तो तीन सौ साठ में से दो सौ साठ माइनस कर दिया तो बाकी आ गया सौ डिग्री। इसका मतलब ये जो ए है हमारे पास, ये आया है सौ डिग्री। अब बच्चों आप ध्यान से देखो, यहाँ x, ये सीधी रेखा है, सीधी रेखा पर यहाँ दो कोण बन रहे हैं। हमें पता है इन दोनों का जोड़ कितना होता है एक सौ अस्सी, क्योंकि सीधी रेखा पर टोटल कोण कितना होता है एक सौ अस्सी डिग्री। इसका मतलब एक सौ अस्सी डिग्री में से यह एक सौ बीस माइनस कर देंगे तो हमारे पास ये x बच जाएगा। फिर से देखिए, यह सीधी रेखा पर टोटल कोण है एक सौ अस्सी डिग्री, इसमें से यदि एक सौ बीस माइनस कर देंगे तो हमें मिलेगा x, यानी कि x बराबर एक सौ अस्सी डिग्री माइनस एक सौ बीस डिग्री। एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस माइनस करा तो हमारे पास आ गया साठ डिग्री। इसी प्रकार से बच्चों यहाँ देखिए, ये सीधी रेखा है, दो कोण बने हैं अस्सी और y, दोनों को मिलाकर कितना बनेगा एक सौ अस्सी। तो एक सौ अस्सी में से यदि अस्सी माइनस कर देंगे तो हमें मिलेगा y, तो y आएगा एक सौ अस्सी डिग्री में से अस्सी डिग्री माइनस कर दो। एक सौ अस्सी में से अस्सी माइनस करा तो हमारे पास आ गया सौ डिग्री। इसी प्रकार से बच्चों यहाँ देखिए, मैं इसको घुमा के आपको दिखा रहा हूँ। ये सीधी रेखा है, ये है साठ डिग्री, ये है z। सीधी रेखा पर टोटल कोण होता है एक सौ अस्सी डिग्री। एक सौ अस्सी डिग्री में से यदि साठ माइनस कर देंगे तो हमें मिल जाएगा z। सीधी रेखा साठ माइनस करेंगे एक सौ अस्सी में से तो हमें मिलेगा z। तो z आएगा एक सौ अस्सी डिग्री में से 60 माइनस कर दो। तो 180 में से 60 माइनस करके हमें प्राप्त होगा 120 डिग्री। इसी प्रकार से यहाँ देखिए, यह भी सीधी रेखा है, यहाँ पर दो कोण बन रहे हैं, एक है W, एक है A। A का मान हमने अभी निकाला था 100, इसका मतलब यहाँ पर टोटल कोण है 180, यह है 100, यह है W। तो W प्राप्त करने के लिए क्या करेंगे, टोटल कोण 180 में से 100 माइनस कर देंगे। इसका अर्थ है W बराबर है 180 डिग्री में से 100 डिग्री माइनस कर दो। 100 क्यों माइनस किया? क्योंकि A का मान हमने अभी निकाला था 100 डिग्री, इसलिए W में से 180 में से 100 माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा W। तो 180 में से 100 माइनस करो तो हमारे पास आ जाएगा 80 डिग्री। तो बच्चों देखिए हमारे पास X भी आ गया, Y भी आ गया, Z भी आ गया, W भी आ गया। अब हमें निकालना है X plus Y plus Z plus W। ठीक है बच्चों, तो हम लिखते हैं X plus Y plus Z plus W बराबर, देखिए X किसके बराबर है 60 डिग्री के, Y किसके बराबर है 100 डिग्री के, Z किसके बराबर है 120 डिग्री के, और W किसके बराबर है 80 डिग्री के। आइए अब इसे प्लस करते हैं। देखो 60 में 100 प्लस कर दो 160, 160 में 120 प्लस कर दो तो यह हो जाएगा 280, और 280 में जब 80 डिग्री प्लस कर दो तो 280 और 80 होता है 360 डिग्री। यदि आपको ये नहीं करना आए, मेरे को तो जमा करनी आ गई, अगर आपको नहीं आए तो एक के नीचे एक के नीचे एक लिखकर इन चारों को आप प्लस करके देख सकते हैं। तो हमारे पास ये आ गया x plus y plus z plus W। तो इस प्रकार से हमें x plus y plus z plus w निकालना था और हमने देखा वे कि वह किसके बराबर आया है, 360 डिग्री के बराबर आया है। आशा करता हूं आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। यदि आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया हो तो कृपया हमारे इस वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और यूट्यूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि बाकी प्रश्नों के वीडियोस भी आप आसानी से देख सको। धन्यवाद।